गीता परविचार करते हुए और पारायन करते हुए हम प्रथम अध्याय से चलते चलते आज जुतिय अध्याय में पहुंच चुके हैं प्रथम अध्याय में हमने देखा कि अर्जुन को विषाद हुआ स्वजनों के समूह को देख करके और उस विषाद से ब्यथित होकर के अर्जुन ने निध्धन करने का निश्वे किया जिसका मूल कारण था उसका अपनों के प्रति मौह और उस मौह के निर्शन के लिए ही दुती अध्याय में भगवान ने उसे उपदेश देना प्रारण हुए किया और सचे अर्थों में कहें तो गीता का प्रारण भी दूसरे अध्याय से ही माना जाता है जहां भगवान कहते हैं सच्च्वान अनुसोचस्तम प्रग्या वादाश्च भास से गता सुन गता सुष्च नानुसोचंति पंडिता तो जित्य ध्याय में भगवान सबसे पहले अर्जुन को आत्मा की अमर्था का बहुत कराना चाहते हैं और कराते भी हैं बार बार भगवान ने यह समझाने का प्रयास किया है अर्जुन जिससे तुम समझ रहे हो कि हम मारेंगे और यह नहीं रहेंगे तो यह तुम्हारा भ्रम है ज्यान नहीं है वास्तिविक ज्यान तो यह है कि जिसे हम और तुम इन शरीरों को अनित्य शरीरों को अपना मान रहे हैं वो शरीर मरन धर्मा है और नित्युन की जत्ति है तो तुम्हें इसमें सोग करने की कोई बात नहीं है इसलिए आत्मा अजर है अमर है अभिनासी है इसका विचार करके कि सरीर के मरने के बावदूद आत्मा की मर्थ तुक अभी नहीं होती है तुम्हें सोग नहीं करना चाहिए तो करना क्या चाहिए यहां पर एक महत पूर्ण स्लोक जो कि अर्जुन के लिए और हम सब के लिए अभुद्धिमत पूर्ण है कहा है त्रेयान स्वधर्मों विगुडः परधर्मा स्वनस्ठितात् स्वधर्मे निधनम्से अह परधर्मों भगावः है अर्जुन परत्य के बेक्तिख्या श्वधर्म अपना धर्म होता है और आपको कित्रा भी अच्छा लगे कि दूसरे का जो धर्म है वह अतन्त मौहक है प्रधुः तुम्हारे लिए मुहक लगता है पर सक्या नहीं है दरसल यह सोधर्म है कि आईए पर विच्यार करें स्वधर्म दो सब्दों की योग से बनाएं स्वधर्म प्लस धर्म स्वधर्म नहीं इंद्रियों का धर्म नहीं मन का धर्म नहीं स्वधर्म आत्मा जो हर सरीर में अब्यक्त रूप में विद्यमान है तो निच्चित हुआ स्वधर्म आत्मा का धर्म और धर्म क्या है कर्म के सापेच्छ देखें कि आवन मत्र कर्म जितने भी हैं भगवान निगीता में भी क्या है सब बंधन वाले हैं हम जो भी कर्म करेंगे बंधन होगा सत कर्म करें तो भी बंधन आसत कर्म करें तो भी विहित कर्म करते हैं तो उसी कर्म का नाम धर्म हो जाता है और धर्म हमें मुक्ति प्रदान करता है अब धर्म तो सब का एक हो गया पर स्वधर्म सब का एक नहीं हो सकता जैसे धर्म की प्राप्ति और मुक्त की प्रतेश मनश्य का लच्छ है मुक्ति एक लच्छ है और धर्म एक रास्ता है साधन है जिसके द्वारा हम मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं परन्तों वह धर्म सब का एक नहीं हो सकता है सब का स्वधर्म अलग-अलग होता है जैसे संसार में जितने भी आप मनस्य पाएंगे सब में सब्चीत तो एक बरावर है पर सब की चेहरे एक जैसे नहीं है सब की विचार एक जैसे नहीं है सब की भावना एक जैसी नहीं है इसका मूल कारण क्या है हर व्यक्ति अनेक जन्मों से संचित अपने कर्म समुहों के संसकार को ले करके जर्म लेता है और वह उसकी अंतर का धर्म होता है अंतर का धर्म और जो जिस तरेनी तक अपने कर्मों द्वारा संसकार प्राप्त किया होता है वहीं उसका आंतरिक धर्म होता है जिसे आत्मा का धर्म कहते हैं अब आत्मा का धर्म आंतरिक धर्म यह समझेगी जैसे कोई भी वालक वैदा होता है और उसका सुभाव ऐसा होता है कि बिना कि कहीं पढ़ाए लिखाए उसमें शांती दया करुणा अपने आप होते हैं वह अगंभीर प्रटल क्या होता है किसी से लड़ना पसंद नहीं करता चोरी करना पसंद नहीं करता अब लोब बस माया बस कोई कुछ कर बैठे वह बात अलग है पर उसका मूल सुभाव सांती क्या है परन्तु आप ऐसे भी मनुस्य देखे होंगे जिने न तो माता पिता समझाते हैं न गुरुजन समझाते हैं और कहीं सिख्चा भी दियाती है परन्तु उसका मूल सुभाव क्या होता है चंचल कार्या धिक हुद्धर्णता है यह उसका मूल सुभाव होता है कहने का मतलब क्या हरे वेक्ति का सुभाव उसके अंतर आत्मा का जो सुभाव होता है वह मूल रूप से उसको वैसी ही दिशा में प्रेजित करता है वही उसका सुधर्म होता है अब यहां भगवान अर्जुन को समझा रहे हैं कि है अर्जुन अर्जुन छत्री था यह सनाते नहीं यहां जात की बात नहीं है आप अंदर से की सभाव से प्रेजित हैं और क्या करने की योग्य हैं आप के सभाव के अनुकूल कर्म करूंसा है उसका अर्जुन को भगवान भान कर आना चाहते हैं अर्जुन अपने पूरे जीवन में युद्धशी युद्ध किया और सभाव उसका छत्रीयत को था अब आर्जुन जब सन्यासी की भासा बोलने लगा तो भगवान ने समझ लिया अच्छी तरह से यह सन्यासी की भासा बोलता है और यह कहता है मैं भिच्छा का अन्न ग्रहन करके जीवूंगा पर इन्हें नहीं मारूंगा हिंसा कोई धर्मत तो है नहीं है परन्तु अर्जुन केवल मोह बस यह बात कह रहात है उसके अंतर में उसका स्वधर्म जो था स्वभाव जो था वह चत्रियत को था वह जुद्ध से भाग भी जाता तो उसके अपकीरती होती और जब उसका चत्रियत तो यागता और और मांडी जी वह सन्यासी भगवान उसको बनने की आगया देते बन में चला जाता तो उसके मन में छत्रियत उत्था तो सन्यासी धर्म का निर्वाः वो करना ही पाता और वहां भी उसका जो मूल सुभाव था बार बार अर्थात कोई भी रखते उसका जो मूल सुभाव है सोधर्म है उसकी विपरीत दूसरों की देखा देखी नकल करके मुह बस लालच बस अन्य प्रकार से अन्य तरीके से अपना उन्नती और विकास करना चाहें और अगर ऐसा सोचे वह तो उसकी भूल सिद्ध होगी यद्यप्रिपते एक मनुष्य का एक मात्र करतब है मुक्ति प्राप्त करना परंतु सोधर्म की अन्कूल हम जब अपने कारे में प्रवित्त होते हैं तो वह चीज बड़ी आसानी से प्राप्त हो जाती है जैसे कोई चंचल सभाव का व्यक्ति है शरीर से भी बलिष्ट है निरोग है और आप उसका करतब्य मुक्ति प्राप्त करने का है धर्म पर चलने का है उसके लिए धर्म क्या हो सकता है वह ब्यक्ति उस योग्य है इसलिए एक सेना में भरती हो करके और जब दूसरे देश के सेनाओं को हज्जारों से हज्जार सनिकों कुमार देता है तो वह इंसा नहीं होती है वह परम कल्यान का करण बनती है कि उना धर्म रक्षार्त होती है राष्ट रक्षार्त होती है और यह के व्यक्ति ऐसा होता है जो सांति प्रिय होता है करुणा प्रिय होता है गंभीर होता है वह यह दिचाहे कि मैं देश की रक्षा में म्यूक्तु हो जाओं और वह कार करके जैसे उस साइनिक ने प्राप्त किया स्रेयस को मुत्ति को वैसे मैं भी प्राप्त कर लूँ वह कदाब नहीं कर पाएगा क्योंकि उसका वह स्वधर्म नहीं है उसकी आतमा का धर्म नहीं है, अंदर का धर्म नहीं है, वह उसे नहीं कर पाएगा, उसे कर पाने के लिए उसे बहुत ही कछिन परिस्रम करना पड़ेगा, यहां तक की दूसरा ज्यन्म भी लेना पड़ सकता है, उसे तो अपने सोभाव के अनुसार, ज्यान देना, ज्यान ल लोगों को सुसंस्कृत बनाना, सोयम सुसंस्कृत बनना, इसे कारे को अपना करके वह ब्यक्त भी मुक्त को प्राप्त कर सकता है, इसी तरह से हम अपने सोधर्म का निधार कर सकते हैं, सोधर्म हमें निशार गृता प्राप्त होता है, कहीं अन्यत्र से नहीं आता, हमारे जन्म से पहले माता, पिता, समाज, सुष्ट्री, राष्ट्र, सब पहले से थे, अज हम पैदा हुए, हमें ग्यान हुआ, तो यह हमें स्वताह प्राप्त है, हमें स्वधर्म कहीं खुजने नहीं जाना है, माता, पिता की सिवा करना, परिवार की सिवा सुष्ट्रा करना, उनकी बेकास के लिए परिश्रम करना, समाज, सही दिशा में चले, उसका उठान हो, उसके लिए प्रत्र करना, राष्ट की सिवा करना, राष्ट की रक्षा की लिए लग जाना, यह सब सुधर्म के इंतर आते हैं, धर्म के इंतर आते हैं, तो जिसका जो सुभाव है, मूल सुभाव है, वही उसका सुधर्म है, और व्यक्ति अगेर अपने सुधर्म के नुसार आचरन करता है, बुक्त हाम सभी एक विशेष गुण को लेए गर पर पएदा हुए है जैसे ये संगीथ कार होता है अधि minist olhos को करीध के लिए mostrar कोई बाहर से नहीं देता तो उसके अंदर होता है को किलाकार होता है तो कलाकारि बाहर से नहीं डाली जैती उसके अंदर ही वह प्रहुता है और उसको में ही विकास करके वह भी परमस्रे को प्राप्त कर सकता है उदारन के लिए देखें जैसे मचली पाणी में रहती है जल ही उसका जीवन है अब मचली अगर सोचे यह तो पानी है इससे भी बढ़िया तरल प्रदार था है दूध और मचली को अगर आप दूध में ड दिन तक जीवित रहेगी मर जाएगी इसलिए मचली को पानी में रहकर ही अपना विकास कर लेना चाहिए भगवान के कहने का मतलब यह है आर्जुन के माध्यम से हम सभी को भगवान यह सिचात देते हैं कि हमारा जो मूल सोभाव है उसका निर्धारन हमें स्वयम करना होग और सामने जो सहज प्राप्त कर्म है वही उस समय निर्धारन करना चाहिए कि हमें क्या करें हमारे सधर्म क्या है अर्जुन जुद्ध के दोनों सवनाओं के बीच जुद्ध के लिए तयार है दुन्दभी बत चुकी है और ऐसे समय में आर्जुन के लिए जुद्य के अतिरिक्त अंडे कोई सोधर्म हो ही नहीं सकता, और भगवान उसी की भान कराते हैं, इसलिए हम सभी क्यों अपने स्वभाव के अनुरूप धर्म का आचरण करके, सोधर्म में रहते हुए, धर्म का आचरण करके, मुत्य प्राप्त करने का प्रात्र करना यही भगवान का संदेश है